Hello and Welcome to Phoneless दोस्तों, आज किस वीड़ों हम लोग जानेंगे DP और SP के फर्क को, so let's start तो basically हम लोग जब Android Development में आते हैं और beginning करते हैं designing tutorials और designing में जब हम तीरे तीरे आगे बढ़ते हैं तो हम सभी के mind में confusion आती है वो यह है कि DP और SP होता क्या है क्योंकि जब हम designing करते हैं तो कहीं पर SP किसी tutorial में दिखता है तो कहीं पर DP और basically tutorial के एक ही वीडियो में आपको दोनों चीज़ने दिखेंगी तो चली confusion के लिए करते हैं तो फटा फटा एक activity हम लोग create कर लेते हैं SP DP activity कुछ भी आप नाम दे सकते हैं मैं तो जैसे example reference के लिए दे रहा हूँ या अब यहाँ पर आपको क्या करना है एक बटन ड्राइग कर लेते हैं बटन को ड्राइग कर लिए हमने आप simply हम एक चीज मा right with हो या फिर margin हो या फिर padding हो layout and views like for example views कहने का मतलब है बटन, image, text view इन सब चीजों में आप अगर उस layout या फिर उस view के size को change कर रहे हैं तब आपको DP use करना है लेकिन text view के अंदर जब आप text size change करेंगे तब आपको SP देना है जैसा कि मैं यहाँ पर दे रहा हूँ text size के लिए forever आपको SP यूज करना और by default जो size होती है वो 12SP रहती है उससे नीचे का use आप अगर नहीं करते हैं वो ही अच्छा रहता है लेकिन कभी-कभी app में ज़रूरत होती है के 12SP से नीचे का भी size हम यूज करते हैं तो basically SP क्यों use करते है text size के लिए तो text size के लिए SP हम इसलिए use करते हैं क्योंकि कुछ users अपने android के setting में जा करके font preferences में जा करके अपने font का size छोटा, बड़ा, medium, something like this करते हैं तो अगर आप अपने app में text size के लिए SP में नहीं use करेंगे, codes तब वो चीज़ आपके application के लिए apply नहीं होगी, means उन्होंने भले ही size को change कर रहा है लेकिन आपके application के लिए वो नहीं apply होगी, और जिस वाया से user का experience थोड़ा खराब होगा और maybe वो आपके app को use करना बंद भी कर सकते हैं, हो सकता है, तो इसलिए हम लोग SP use करेंगे, SP का मतलब एक responsive text size, जैसा कि Android के setting में user ने कर रखा है, चाहे large कर रखा है तो आपके app में भी वो large होगा, medium कर रखा है तो medium, normal है तो normal, तो text size के लिए forever SP, और layouts for example अगर इस button का size हमें change करना है, तो simply हम लोग DP में use करेंग, आ पर SP use करने का कोई सवाल ही नहीं है, Android Studio actual में काफी intelligent है, वो आपको हमेशा बताएगा कि आपको क्या चीज़ यूज़ करना है, किस जगा पर और किस चीज़ को avoid करना है, तो वो सारी चीज़ें हिंट लेकर के आप भी professional designer, professional Android developer बन सकते हैं, तो ये थी एक bonus वीडियो, Android development पर अ Android development के, वो Saturday, Sunday को आएंगी, या फिर सिर्फ Sunday को जब आएगी, तो यानि वीक में एक या दो वीडियोज हर वीक आएगी Android development पर, और बाकि नॉर्मली जो वीडियोज चल रहे हैं, latest tech, stuff, reviews वगरा, fact check वगरा, वो तो always चलते ही रहेंगे, तो इस वीडियो में इतना ही, I hope के information आ अगल मूई दो ताहएं पितना ही, तो आई ह्लautवागद को तो दो चलते ही वीडियोमा ťा अगल दोिते ही, तो हूद में एक जहेंगेंगे, तो अजैना हैं धनल गोरवज पे